हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel StudyOn। सो बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको 8 ग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा 8वीं के अंतर्गत आपका विषय जो बच्चों विज्ञान, उसका आपका लास्ट लेसन है बच्चों प्रकाश। सो इस वीडियो में इस अध्याय के सभी प्रश्नों के उत्तर हम देखने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। साथ ही साथ इससे पहले के सभी अध्याय के सॉल्यूशन, साथ ही आपका अंग्रेजी विषय का संपूर्ण सॉल्यूशन, संस्कृत विषय का संपूर्ण सॉल्यूशन और साथ ही आपके जो है हिंदी विषय का संपूर्ण सॉल्यूशन चैनल पर अपलोड हो चुका है। साथ ही आपका सामाजिक विज्ञान का भी जो रेगुलर वीडियो हमारे चैनल के माध्यम से आपको दी जा रही है। सो वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पूरा लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप सभी विषय के सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ अति लघुत्तरीय प्रश्न है बच्चों, जिसमें पहला प्रश्न है परावर्तन के नियम लिखिए, जिसमें आपको परावर्तन के नियम को लिखने को कहा गया है। तो उत्तर आपको लिखना है बच्चों, पहला, परावर्तन की घटना के दौरान आपतन कोण आई तथा परावर्तन कोण आर का मान बराबर रहता है। ये आपको पहला प्रश्न, पहला मतलब पॉइंट लिखना है। दूसरा लिखना है, परावर्तन की घटना में आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। इसका पहले प्रश्न का आपका उत्तर हो जाएगा। सो वीडियो को रोककर आपको आंसर लिखते जाना है। इसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न है कि चाक्षुष विकृति वाले व्यक्ति पढ़ने लिखने के लिए किस पद्धति का उपयोग करते हैं, इस पद्धति में कितने पैटर्न होते हैं। तो उत्तर लिखना बच्चों, चाक्षुष वृक, वृक, जो है विकृति युक्त व्यक्तियों के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय साधन ब्रेल कहलाता है। ब्रेल कहलाता है इसका जो साधन है, इसमें 63 पैटर्न होते हैं। आपको दूसरे प्रश्न का जो उत्तर आपको लिखना है। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है, नेत्रों के लिए बहुत कम या बहुत अधिक प्रकाश हानिकारक क्यों होता है। तो उत्तर लिखना बच्चों, नेत्रों के लिए बहुत अधिक या बहुत कम प्रकाश हानिकारक होता है क्योंकि अपर्याप्त प्रकाश से नेत्र खिंचाव तथा सरदर्द होता है। आपका तीसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए चौथा प्रश्न है कि प्रकाश का विक्षेपण किसे कहते हैं, विक्षेपण की घटना को दर्शाने वाले कोई प्राकृतिक उदाहरण लिखिए। तो उत्तर लिखने बच्चों, प्रकाश के अपने रंगों में विभाजित होने के को प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। इंद्रधनुष विक्षेपण को दर्शाने वाली प्राकृतिक घटना है। इसका आपके चौथे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो वीडियो को रोककर आप आंसर पूरा लिख लीजिए। इसके बाद देखिए आगे लघुत्तरीय प्रश्न है बच्चों, जिसमें प्रश्न पाँच, पाँच है आपका कि रेटिना में पाई जाने वाली तंत्रिका कोशिका के प्रकार एवं उनके कार्य आपको यहाँ पर लिखने को कहा गया है। तो उत्तर लिखना बच्चों, रेटिया में, रेटिना में दो प्रकार के तंत्रिका कोशिका पाई जाती है, पहला शंकु और दूसरा शलाकाएं। इनके द्वारा अनुभव की गई संवेदना को मस्तिष्क तक पहुंचाया जाता है। आपके पांचवें प्रश्न का पूरा उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए छठवां प्रश्न है कि मनुष्य में होने वाले दोषों से आप क्या समझते हैं, इन दोषों का निवारण किस प्रकार किया जाता है। सो उत्तर लिखना आपको, मनुष्य में एक दृष्टि स्थिति जिसमें आसपास की वस्तुएं धुंधली नजर आती है, दृष्टि दोष कहा जाता है। इन दोषों का निवारण उत्तल लेंस और अवतल लेंस के माध्यम से किया जाता है। ये आपके छठवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए सातवां प्रश्न है कि विसरित एवं नियमित परावर्तन के कोई दो अंतर लिखिए, क्या विसरित परावर्तन में परावर्तन के नियमों का पालन होता है। सो आपको यहाँ दो अंतर और बताना है कि आपको कि विसरित परावर्तन में परावर्तन के नियमों का पालन होता है या नहीं। तो आपको उत्तर लिखना है बच्चों, पहला, नियमित परावर्तन में एक चिकनी सतह पर होता है जबकि विसरित परावर्तन खुरदुरी सतह पर होता है। दूसरा, नियमित परावर्तन में सभी परावर्तित किरणें समांतर होती है जबकि विसरित परावर्तन में परावर्तित किरणें समांतर नहीं होती है। और आपको आगे लिखना है, हाँ, विस्तृत परावर्तन में परावर्तन के नियमों का पालन होता है। ये आपका सातवें प्रश्न का पूरा उत्तर है बच्चों, आपको वीडियो को का जो उत्तर लिखना है। इसके बाद देखिए आठवां प्रश्न है कि आपतित किरण परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही तल में स्थित होते हैं। परावर्तन के इस नियम को दर्शाता हुआ एक किरण आरेख आपको यहाँ पर बनाने को कहा गया है। देखिए बच्चों आपके स्क्रीन पर फिर से आपको यहाँ पर एक चित्र दिख रहा होगा। सो वीडियो को रोककर आप ये पूरा चित्र बना सकते हैं। आपके आठवें प्रश्न का चित्र हो जाएगा, आपको ये बॉक्स में यही चित्र बनाना है। सो वीडियो को रोक लीजिए और पूरा इसका चित्र बना लीजिए। सो I hope आपने जो है ये पूरा चित्र बना लिया होगा। तो चलिए हम आगे बढ़ लेते हैं अब। तो आगे आपका देखिए नौवां प्रश्न की मानव नेत्र का नामांकित चित्र बनाइए, इसके विभिन्न भागों के कार्य भी आपको यहाँ पर लिखने को कहा गया है। सो मानव नेत्र का आपको यहाँ नामांकित चित्र बनाना है। सो देखिए आपके स्क्रीन पर फिर से मानव नेत्र का आपको यहाँ चित्र दिख रहा होगा। सो वीडियो को रोककर आप पूरा चित्र बना लीजिए, आपका नौवें प्रश्न का जो चित्र हो जाएगा। सो वीडियो को रोक लीजिए और पूरा चित्र बना लीजिए। सो आई होप आपने जो है पूरा चित्र बना लिया होगा। इसके आगे हम बढ़ेंगे तो देखिए आपको आगे थोड़ा सा इसके बारे में लिखने को कहा गया है। तो आपको लिखना है बच्चों, हमारे नेत्र की आकृति लगभग गोलाकार है। नेत्र का बाहरी आवरण सफ़ेद होता है, यह कठोर होता है ताकि यह नेत्र की आंतरिक भागों की दुर्घटनाओं से बचाव कर सके। इसके पारदर्शी अग्रभाग को कॉर्निया या फिर स्वच्छ मंडल कहते हैं। इसका आपका नीचे यहाँ आपको ये लिख देना चित्र के नीचे। इसके बाद देखिए आगे आपका दसवां प्रश्न है कि केलो केलो क्या है, केलाइडोस्कोप निर्माण के विभिन्न बिंदु को लिखिए आपको बोला गया है। जिसमें उत्तर आपको लिखना बच्चों, एक दूसरे किसी कोण पर रखे दर्पण द्वारा अनेक प्रतिबिंब बनने की धारणा का उपयोग केलाइडोस्कोप में भांति भांति के आकर्षक पैटर्न बनाने के लिए किया जाता है। आप स्वयं भी एक केलाइड केलाइडोस्कोप बना सकते हैं। इस तरीके से आपको लिखना है। और नीचे नीचे आपको देखिए यहाँ पर चित्र दिख रहा होगा, केलाइडोस्कोप का आपको यहाँ पर चित्र दिख रहा होगा बच्चों। सो वीडियो को रोककर आप ये पूरा चित्र बना लीजिए, आपको यहाँ चित्र बना लेना है। इस तरीके से आपको केलाइडोस्कोप बनाने की भी प्रक्रिया को यहाँ आपको समझा देना है। ये आपका जो चित्र हो जाएगा। सो वीडियो को रोक लीजिए, पूरा आपको चित्र बना लेना है। इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ेंगे। आगे आपका देखिए दूसरा है कि केलाइडोस्कोप के आपको उपयोग यहाँ पर लिखने को कहा गया है। इसमें उत्तर लिखना है बच्चों, आपको केलाइडोस्कोप का उपयोग नए नए पैटर्न की कल्पना करने के लिए करते हैं। अपने खिलौने को आकर्षक बनाने के लिए आप इस पर जो रंगीन कागज चिपका सकते हैं। इसका आपका उत्तर हो जाएगा। सो आपको यहाँ उपयोग बताना था तो आपको उपयोग में पूरा लिख लेना है। इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। सो इस तरीके से आपका विज्ञान विषय यहाँ पर जो लास्ट होता है बच्चों, आपका लास्ट अध्याय था कक्षा आठ का विषय विज्ञान का। सो आई होप ये आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना, इस प्लेलिस्ट का लिंक सभी बच्चों को देना ताकि वो भी अच्छे तरीके से अपने विज्ञान का सॉल्यूशन कर सके। और आने वाली वीडियोस में आपको कौन से जो लेसन का सॉल्यूशन चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।